यह अब हम जा रहे हैं जन्नत अल्बकी की तरह उपर जाना है यह भी असर दिबाल के लिबाल के लिबाल के लिबाल असलाम अलेकुम रह्मत अल्लाही वबरकातू कि अपापा के लिबाल के में इसाम देगा है यह वह अवाइब भी अवाइब बहुत सारे साथां अबुश्य जी सवाम अलेकुम दोस्तों कैसे आप सर्थ अमीद करता हूं खेब खेयरियत से होंगे तो दोस्तों आज हम जा रहे हैं जन्नत अल्बकी की करदे़ए जो मतीना मनुगरा का सबसे कदीर और मुसल्मानों का सबसे पैदा का पुस्ता है यह जी अब हम जन्नत तुल बक्की वाली साइट पर आ गए हैं चलते हैं अभी वह अब जन्नत तुल बक्की इदर है जन्नत तुल बक्की उपर जाना है अब यह जन्नत तुल बक्की बंद है अशर के बाद ओपन होगा अब का पाइ है अरु को जो को एमनी हम कहा जब क Naturally वहीं है को ऑइन कर दोरीम तुल चे वाला कुल कTo 본 का थाइब कंवान धन कर देंख कर दोस्तों यहां पर स्क्राइब में मुझे कैमरा बंद कर में के लिए कहा उसके सामने तो मैंने कैमरा बंद कर लिया लेकिन आगे जाके पिर राउन कर लिया ताके मैं भी देख सकूँ और आफ नवों के में भी जन्नत अलवकी की तुछ वीडियो बना सकूँ ताके आप लोड भी इसकी जियारत कर सकें अल्लाहुमा सल्ले आला मुहम्मद वाला आलिही वसाहबिए वसल्लिम अल्लाहुमा सल्ले आला मुहम्मद वाला आलिही वसाहबिए वसल्लिम जन्नत अलवकी को बकी अलवकत भी कहते हैं जिसका मतलब ऐसा वसी जमीन का टुपड़ा जिसमें मुफलिफ किसम के पौदे लगे हो या घास फूस लगी हो हजूर सल्ले लगा जब हिजरत के बाद मतीना तश्रीफ लाए तो इस जमीन पर बहुत से घास फूस के पौदे लगे होए थे जिसको बाद में साफ करके कबरुस्तान बना दिया गया इस कबरुस्तान में मुसल्मानों को दफराने का आगाज पहली सती हिजरिम से स्टार्ट हुआ और आगाज इसलाम की बहुत सी मशूर बजर्ग हस्तियां बुद्ध और आहम शक्सियात यहां मत्फून है हजूर्स अल्लाहु अल्यवाले वसल्म के करीबी रिष्टेदार एन बैद और बहुत से साहबा कराम जिनकी तादात हजारों में होगी वो भी इसी कबरुस्तान में मत्फून है जन्नत अलबकी की तारीख के बारे में बात की जाए तो बकी का लब्स ऐसी वसी जमीन जिसमें बहुत सी किसमें खास के पौदे लगे इसलाम आने के बाद ये जमीन मदीना के मुर्दों को दफनाने के लिए इस्तमाल हुई मुसल्मानों का कदीम तरीन कबरुस्तान मस्जिद नबी के करीब और शेहर के अतराफ में वाके था लेकिन आज के दोर में मस्जिद नबी और जन्नत अलबकी में तोसी की वजा से बिलकुल करीब आ गये हैं यह यूँ कहें कहलें कि यह एक दूसरे से जुड़ गए हैं कबरुस्तान के चार तरफ चार दिवारी है और इसका में गेट मस्जिद नबी में ही है हजोर सल्ली लाह और अन्यवाने वस्जिद की प्यारी बेटी हज़र फात्मा रजिद लाओ टालानों और बेटे हज़र इप्रहीम रजिद लाओ टालानों भी इसी कबरुस्तान में मत्फोर्ण हैं मुम्ट फोन है सन 1924 से पहले तक यहां पर मकबरे और गंबद मौजूद थे जिन से ये मालूम होता था कि ये कबर या मकबरा किस अजीम शक्सित का है लेकिन 21 अपरेल 1925 या 1926 के बाद सारे गंबद और मकबरे किरा दिये गए यहां तक के कबरों पर लगे कटबे भी हटा दिये गए और आज बिलकुल भी पता नहीं कि कौन सी कबर किस की है रिवायात के मताबिक जन्नत अलबकी में दफन होने वाले हर शक्स की रसूल अल्लाव सल्दों खुद मखरत की दूा करेंगे या अल्लाहुमा सल्ल आला मुहमद वाला आलिहीं वसाहबिए वसल्लिम अल्लाहुमा सल्लिया आला मुहम्मद वाला आलिही वसाहबी वसल्लिम अल्लाहुमा सल्लिया आला मुहम्मद वाला आलिही वसाहबी वसल्लिम अल्लाहुमा सल्लिया आला मुहम्मद वाला आलिही वसाहबी वसल्लिम यहां पर एक कुष्ट सीट का जनाजा जा रहा है जिसे जनत तल्बकी में दफन किया जाएगा यहां से मजिद अल्बी के मिनार भी नजर आ रहे है दोस्तों यह था हमारा जनत तल्बकी का सफर आपको जनत तल्बकी कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताईएगा इसकी जियारत आपको कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताईएगा और जन्नत अलबकी को देखकर आप क्या फिल कर रहे हैं ये भी कमेंट्स में जरूर बताईएगा और इस वीडियो तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सबस्क्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा दौाओं में याद रखेगा, अल्ला आपका हामिय नासिर हो